हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ hania voice Jaisi video में आप दूसरी कहानी कैसे ऐड कर सकते हैं। दोस्तों मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि कैसे हम सही से परफेक्टली अपनी दूसरी कहानी को ऐड कर सकते हैं। जब वह एक कहानी को लिखने के बाद और दूसरी कहानी को ऐड करते थे तो वहाँ पे सही से स्क्रॉलिंग नहीं हो रही थी या सही से स्क्रीन चल नहीं रही थी, ऐसी परेशानियाँ आ रही थी। यदि आप भी ऐसी परेशानियों से परेशान हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ सेम उनकी जैसी आप kahani video kaise bana सकते हैं और वहाँ पे जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही थी कहानी को ऐड करने से लेकर, तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ें सॉल्व करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन में चलते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर ले। हम अपने चैनल में यूट्यूब से रिलेटेड आपको सारी जानकारियाँ देते रहते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने काइनमास्टर को ओपन कर लिया है। मैंने जो वीडियो बनाया था कि hania voice जैसा सेम वीडियो kaise banaye, तो इसी वीडियो को लेकर वहाँ पे सब कुछ दिखाया था। तो यहाँ पे आज आप देख सकते हैं जहाँ से दोनों कहानियाँ जुड़ती हैं सभी को वहीं पे प्रॉब्लम आ रही थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कहानी जाती है ऊपर और नीचे से फिर से यहाँ पे लगती जाती है। तो देख सकते हैं अभी सही से चल रहा है। तो इसे कैसे किया जाता है, सबसे ज़्यादा परेशानी यहीं पे आ रही थी लोगों को, तो इसे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे इसे रोक कर दिखाता हूँ। आप पहली कहानी को तो ऐड कर लेते हैं, लेकिन जब दूसरी कहानी को ऐड करने की बारी आती है तो वहीं पे आपसे गलतियाँ हो जाती हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो यहाँ पे आपने सब कुछ सीखा होगा, अगर नहीं जानते तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए, तभी आप यहाँ पे समझ पाएंगे। तो यहाँ पे इस वाले लेयर को क्लिक करते हैं जो दूसरा लेयर है। दूसरा लेयर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पहला लेयर है टेक्स्ट वाला, यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं ये वाला है, इसे चाबी पर क्लिक करेंगे तभी मूव होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ से है और दूसरा लेयर हमने यहाँ से लगाया है। जैसे ही यहाँ पे ये स्क्रीन जाती है तो यहाँ पे हमने ये वाला लेयर लगा दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला लगा दिया है। तो इसके बाद यहाँ पे आप प्ले करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साथ ही साथ चल रहे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप इसे लगा सकते हैं। तो चलिए मैं सबसे पहले इस वाले लेयर को डिलीट कर देता हूँ जो मैंने लगाया है ये वाला टेक्स्ट। तो इसे मान लीजिए मैंने डिलीट कर दिया। अब मेरा यहाँ तक ये कहानी हो गई है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि इसे नीचे लाना होगा, इस वाले लेयर को नीचे लाना है क्योंकि हम ज़्यादा गैप देकर नहीं बनाएंगे जिससे अच्छा नहीं लगेगा। तो यहीं से नीचे ही शुरुआत करेंगे, नीचे ही हम कहानी को लगाने वाले हैं। तो इसके लिए आपको लेयर पर क्लिक करना है। लेयर पर क्लिक करके हमें उस वाले दूसरी कहानी को ऐड कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमने दूसरी कहानी को ऐड कर लिया है। अब इसे सेट कर लेते हैं जिस तरह से हमें चाहिए।
यहाँ पे हमारा कहानी सेट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है, आपको यहाँ पे नीचे ला लाना है जहाँ से ये कहानी यहाँ से शुरू होती। जब इसका ये पहली वाली कहानी ख़त्म हो जाए तो दूसरी वाली कहानी कहानी को आपको यहाँ पे लाना है। यहाँ पे लाने के बाद आपको क्या करना है, इस लेयर को पूरा लेयर तक कर देंगे, जितनी बड़ी आपकी कहानी चाहिए इमेज के बराबर, जो बैकग्राउंड में आपका इमेज लगा है इसी के बराबर रख देंगे। तो और सारे लेयर को बढ़ाकर आपको यहाँ पे देख सकते हैं, जो पहली कहानी में लेयर लगे हुए थे हमने वहाँ पे बढ़ाकर अंतिम तक इसे भी कर लिया है। सारे लेयर को वहाँ तक बढ़ाकर कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमने अभी सारे लेयर को कर लिया है। अब बारी आती है जो हमने कहानी ऐड की हुई है, अब उसे स्क्रॉल कराने की। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने ये कहानी ऐड किया है। इस कहानी को स्क्रॉल कराने के लिए इस पर टच करने के बाद इस चाबी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अंतिम में आ जाना है। अंतिम में आने के बाद यहाँ पे अब इस कहानी को स्क्रॉल करना है, ऐसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर देंगे, स्क्रॉल पूरा कर देंगे। तो यहाँ पे जान लीजिए ये कहानी का अंतिम भाग है। तो यहाँ पे हमारा कहानी ख़त्म हो चुका है। अब आपको करना क्या है, अब मैं आपको इसे प्ले करके एक बार दिखाता हूँ ये सही चल रहा है कि नहीं। तो यहाँ से हमने कहानी को ऐड किया है, दूसरी कहानी को यहाँ से अब देखते हैं। यहाँ पे थोड़ी इसकी स्पीड ज़्यादा है, जो नीचे वाली कहानी है इसकी स्पीड ज़्यादा है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, इन सारे लेयर्स को बढ़ा देना है, थोड़ा थोड़ा बढ़ा देना है जिससे कम हो जाए। इसी से आप स्पीड को सेट कर सकते हैं। इन सारे लेयर्स को बढ़ाना है और ये टेक्स्ट वाला लेयर है। तो अब देखते हैं कैसा चल रहा है। अभी भी थोड़ी स्पीड ज़्यादा है, देख सकते हैं आप यहाँ पे इसे क्रॉस कर रहा है। दोस्तों इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ या जिससे आप अच्छे से समझ पाएँ होता क्या है इस कहानी में बनाते वक्त, परेशानियाँ क्या आती हैं, उससे आप कैसे निपट सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको छोटी-छोटी चीज़ें आपको इसमें बताने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे आप अच्छे से समझ पाएँ और अच्छे से कहानी को आप बना पाएँ। तो फिर से प्ले कर दिया हमने। यहाँ पे देख सकते हैं आप, अब हमारी कहानी लगभग सेट हो चुकी है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा गैप हो रहा है। आप देख सकते हैं इन ऊपर वाले जो टेक्स्ट को ये दबा रहा है, तो इसलिए फिर से आपको थोड़ा सा और बढ़ा लेना है। दोस्तों ऐसे ही करके आप समझ पाएंगे और कोई रास्ता नहीं है, ऐसे ही समझ पाएंगे आप। दोस्तों अब यहाँ पे हमारी कहानी एकदम परफेक्ट रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ एक बार।
यहाँ से आप देख लीजिए। अब यहाँ से आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट बन चुका है। और इस तरह से आप कहानी को सेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो लेयर आप बढ़ाकर सेट कर रहे हो चारों लेयर्स को आपको बढ़ाकर रखना है, नहीं तो कोई आगे पीछे रह जाएगा तो कहानी आप सेट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हमने चारों को बराबर किया है। पहला ये बैकग्राउंड इमेज हो गया, दूसरा हमारे चैनल का लोगो है, तीसरा ये वाइट वाला है और चौथा ये टेक्स्ट है, ये कहानी है, ये वाला है। तो इस तरह से आप इसमें कई कहानी को जोड़कर एक लंबी कहानी बना सकते हैं।